असलाम उलेकुम मैसल फैसल शबीर क्या हाल चाला हैं सब ठीक ठाक हैं तो ये हैं डैनी के आल न्यू बेस्ट बजट गेमिंग एरबर्ड्ज वान वन जीरो तो ये ट्रू वाइलस स्टेडियो एरबर्ड्ज धेर सरे डिसकाउंट के बाद इस लाँच पे आपको मिलते हैं सिर्फ 3,299 रुपे में चलें फटा फटी से अन्बॉक्स करते हैं तो बॉक्स में में देखने को मिलती है एक अदद फीचर बुक एक यूजर मैंवल देखने को मिलेगा एक सार के लिए वैलिट वरंटी कार्ड इसके बाद हमें बॉक्स में देखने को मिलता है एक अदद रबड का लैन यार्ड एक अदद टाइप-C चार्जिंग केबल एंड फाइनली डैनी के AirDots 110 तो इसके अमेजिंग फिचर में आपको मिलता है ENC मोड, लो लिटेंसी 55 MS on game mode और IPX5 water production इन्हें यूज़ करते हुए पसीना वगएर आज़े ये पानी के छीटे मेटे लग जाएं कोई मसला नहीं तो चलें सबसे पहले बात करते हैं इसके build and design के बारे में तो इन AirBuds का charging case bar shape में है अगर इसकी body की बात की जाएं तो body में देखने को मिलती है semi transparent और अगर look की बात की जाएं तो इन AirBuds को glossy shiny look दी गई है जिस पर शायद scratches पढ़ने के चासे स्टोड़े ज्यादा हैं और इस bar shape charging case के अंदर आपके AirBuds slide होके निकलते हैं तो आपके charging case और AirBuds के top पे आपको Danny की branding देखने को मिलेगी front side पे आपको charging port और एक indicating light देखने को मिलती है birds के अगर बात करने तो यह open air design वाले हैं इन पे आपको rubber देखने को नहीं मिलेगी size की बात कीज़े तो काफी small और compact size है तो इनका design indoor use के लिए बिल्कुल perfect है और आप इने बेफिकर होके काफी देर तक use कर सकते हैं क्योंकि rubber ना होने के वज़े से इनके अंदर air pressure build नहीं होता और गिरने वाला कोई चकर नहीं है क्योंकि यह charging case में मौजूद built-in magnet से catch हो जाते है तो overall इसका design बिल्कुल different है और काफी compact size में है lightweight है और काफी solid feel होता है चले आप बात करते हैं इसकी sound quality के बारे में तो इन airbers की design की वज़ा से vocals कमाल के निकल के आते हैं और अगर bass की बात की जाए तो open air design की वज़ा से बहुत ज़्यदा heavy नहीं है लेकिन perfect और balanced feel होती है और इस price point के एसाब से perfect है और Danny ने सके अंदर दो sound moods introduce करवाए है एक high-fi sound mood एक bass mood जो sound mood भी आपको suit करें उस पर switch करके आप इसको use कर सकते हैं इसमें आपको मिलता है full touch control इसके user manual पर आपको बहुत से function देखने को मिलेगे इनने लाजम ही readout कर लीजेगा और vice assistant की command भी आपको यहां पर देखने को मिल जाती है तो जैसे के यह gaming air dots हैं तो इसके game mood में आपको मिलेगी low latency 40-50ms जिससे आपको मिलेगा बहतरीन gaming experience अब इसे आपने फोन के साथ पेर कैसे करना है तो आपके पास किसी भी बिरान का कोई भी model है कोई भी फोन है तमाम devices के साथ बड़ी असानी से पेर हो जाते हैं simply अपने Bluetooth menu में आ जाएं और birds को charging case से बाहर निकालने के बाद आपने इनको पेर होने देना है अपने पेर करने है अपने फोन के साथ और ये काम आपको जस्ट एक बार करना पड़ता है उसके बाद आप अपने फोन के साथ जब भी यूज़ करना चाहेंगे ये आटो पेर हो जाएंगे अब अगर बात की जाए इसके battery backup और play time की तो charging case में आपको देखने को मिलती है 300 damage की battery और birds में आपको देखने को मिलती है 30 damage की battery और ये charging case इन earbuds को आलमोस 4-5 मरतबा फुली चार्ज कर सकता है play time की बात की जाए तो 50% वाले में पे आपको आलमोस 3-4 घंडे टाइम देखने को मिल जाएगा यहां पे एक बात नोट कर लें इस टैप के gadgets को कभी भी fast charging से चार्ज ना करें आपके पस जो भी regular charger है उसी से चार्ज करें इन से इनकी battery life भी बढ़ेगी और इनमें फाल्ट भी नहीं आएगा तो सिर्फ 3,299 पे के price point पे इनका design, इनकी sound quality, इनकी build quality इसके amazing features के हिसाब से बिल्कुल perfect और best budget earbuds है अब अगर आप इसे order करना चाहते हैं तो इसका link मैंने description में दे दिया है वहां से आप इसे easily order कर सकते हैं तो कैसी लगी आपको आज की ये वीडियो और डैनी के all new 8.110 comments में लाजमी बताईएगा वीडियो पसंद आगे तो वीडियो को like और share कर दें चैनल पर पहली बार आए है तो चैनल को subscribe कर लें बेल आइकन पर click कर लें जिनकी रही तो फिर से मुलाकात होगी सलाम उलेकुम